हेलो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम स्कैच करेंगे बेसिक नेक लाइन जो कि हम स्टार्टिंग से करेंगे और इजी वे मैं स्कैचिंग सिखाऊंगी मैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हैं उसके आगे बढ़ते हैं अभी क्या है मैं डिरेक्ट पेपर कुल्ड कट कर लिया है जिसे की यह इजी बता रही हूं कि आपको जादा महनत ना करनी पड़े हर बार अलग-अलग ड्रॉन ना करना पड़े अब यहां पर क्या है हमने अपर बॉडी का पार्ट जो है कट कर लिया है अब मैंने जो पेपर लिया जो हमारा फाइल होती है उ एक 16 पार्ट में क्योंकि मैं 16 टाइपस ऑफ नैक लाइन बनाने जा रही हूं तो 16 इकोल पार्ट में डिवाइड करके मैं ड्रॉ कर रही हूं लाइन यह हमारा तयार हो गया है अब इन में क्या करेंगे हम यह जो मैंने पेपर कट करके बनाया था एक बॉडी थोड़ी सी तो उस पैटन को हम हर जगर रखके एंड ड्रॉ कर लेंगे यह हमारा इजी मेथड हो जाएगा हम बार बार ड्रॉ करेंगे स्कैच कर अब फिर उसको नहीं हो पाएगा अच्छे से तो इरेज करना पड़ेगा उससे बेटर है कि हमने एक को ही अब हमने क्या है 16 जगापे कर दिया अब उसके ऊपर के नेक्स तो मुझे नॉर्मल करने थे तो मैंने नॉर्मल नेक लाइन दिया और यहां पे स्लीप को अलग कर दिया है अब हम ट्रॉ करने स्कैच थोड़ा सा जो में नेक है उसको हम ट्रॉ कर रहे है पैंसल से तो अब हम हलके हाथ से थोड़ा थोड़ा ट्रॉडा कर लेंगे जो जो नेकलाइन बनानी थी अभी मैं आपे नाम नहीं दूँगी यहां पर बस मैं जस्ट ऐसी ही ड्रॉ करके बता रही हुँ कहां को भी ऐसी ड्रॉ कर लेने आई है यह मैंने सारी ड्रॉक ली भाट पेंसल करने है वह पेहम थोड़ा सा जो श्केशन कलर होता है वह फिल कर देंगे अप हम शेट्स थोड़ा द्होड़ाई है कि धर से चलन के लिए तो आपको थोड़ा सा शेड को लेके चलना हुगा तो मेला उलिए यहां से बदाने क्या को यहां से यहां यह पर आपको लने क्यों नेक्लाइन द्रॉट है तो पर इतुए टक्लेस धिने के वाद मैं ड्रोट है है लाइट करना है तो यह हमने शेट दे दिया हुआ है हाइलेट कर देंगे यह हो गया हमारा वी नैक तो यह भी बेसिक जो नैक लाइन होती है वहीं है तो हमने नेक्स्ट भी स्टार्ट किया है इसको करते जाएंगे सेम प्रोसेस रसी करेंगे कलर भी हम एक ही कलर की पैंसिल यूज़ कर रहे हैं डाक्टू लाइट ले जाएंगे नेक में सममेस्केन कलर ही करेंगे यह है मारा स्क्वाइर नैक नेक्स्ट भॉ करते हैं यह हमारा ज्वैल नैक यह थोड़ा सा ब्रॉड होता है उपर नैक से थोड़ा सा ही नीचे आके और यह ब्रॉड रहता है एक दम शोल्डर्स पर यह हो गया बोट नैक अब हम ड्रॉड करेंगे की होल तो की होल नैक्स होता है आप की होल को ऐसे भी दे सकते हैं थोड़ा नीचे को यह और शेप में भी दे सकते हैं की होल नैक दो तीन डाइक का नीचे की होल बना सकते हम की होल नैक यह हो गया हमारा हाई नैक हाई नैक ज्यादा तर स्वेटर में मिलता है अभी हम ड्रॉ कर रहे हैं रेक्टेंगल नैक यह है रेक्टेंगल नैक अब हम नैक्स्ट करेंगे यह है हॉल्टर नैक हॉल्टर नैक को आप ऐसे भी कर सकते हैं एंडर स्ट्रैप वाला भी हॉल्टर नैक होता है कि जिसमें दौनों साइड से स्ट्रैप साते हैं और नैक के पीछे टाय हो जाते हैं अब हम नैक्स्ट करेंगे इस पर क्या हुआ वन शोल्डर पर हमने किया है रहा है और एक शोल्डर से नीचे गया है अब होल चे निकला है तो बेसिकली इसको आप फन शोल्डर भी बोल सकते हैं या फिर अस्यमेट्रेक पोलेंगे इसको क्योंकि यह दौनों साइड पर सेम नहीं है एक साइड पर डाउन और एक साइड पर अप है तो यह होगा अस्यमेट्रेक यह हमारा ब्रॉड होके एकडम शोल्डर से बैक पे जा रहा है मदा शोल्डर से नीचे आ रहा है तो यह हो गया आफ शोल्डर तो यहां पे यह मैंने थोड़ा सा नीचे स्वीधार्ट से दिया हुआ है यह स्ट्रेट भी हो सकता है राउन में भी हो सकता है बठांस आफ शोल्डर शोल्डर से नीचे होता है यह क्वीन एन ना नेक यह के स्ट्रेइट तो कुछ नहीं हुआ यह नीचे जगके मदा आम होल से स्टार्ट हुआ है दो प्रेंट प्रेंट राद है होगा स्ट्रेइटन यह हमने डौके शीचा की तरह ही एंद श्onne Again So do you know a little like actually क्योंता है ये वाला नीक आपको ज़्बतातर मिलेगा देखने मैं नैट के साथ में जिए फ़ोड़ा मेन फबिक देअं मेन फची पर स साथ में इसरे वाला के साथ DTC को ऑद यह और है इसे और को टो यह हमारा shift is my sweetheart ज़सा है कि इस मेंыш semi sweetheart neck, यह है 16 types of necklines, तो आप देख सकते हैं, scoop neck, v-neck, square neck, jewel neck, boat neck, keyhole neck, high neck, rectangle neck and halter neck, asymmetric neck, straight neck, sweetheart neck and off shoulder neck, Queen Anna, illusion and semi sweetheart, तो यह थी हमारी आज की neckline drawing, I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगेगी, तो प्लीज कमेंट में ज़रू होताए कैसी दिए, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक लिबाए, take care